चातुर्यवान विवेकी चाध्यात्म ज्ञानवान शुचि मानसम निर्मलम यस्य गुरुत्वं तस्य शोभते। जो चतुर हो, विवेकी हो, अध्यात्म का ज्ञाता हो, पवित्र हो तथा निर्मल मानस वाले हों, उनमें गुरु तत्व शोभा पाता है। अब ये गुरु के स्वभाव और गुण के विषय में कह रहे। सबसे पहली बात कही जो चतुर हो। अब आप कहोगे भाई चालाकी तो दुनियादारी में चाहिए, गुरुओं को चालाकी से क्या लेना देना। पर ना जी ना, अगर गुरु चालाक नहीं होंगे तो गुरु को चेले गच्चा दे जाएंगे। हम्म, एक आश्रम में चेले गायब थे, तो बाकियों से पूछा भाई वो कहाँ हैं? वो कहते जी उनके पेट में दर्द है। और गुरु हों भोले भाले है, और तो मान ले इस बात को कि हाँ पेट में दर्द है, तो कहेंगे अच्छा चलो इसको दवा दिला दो, डॉक्टर दिखा दो, अस्पताल ले जाओ, ये कर लो। और गुरु हो चतुर, चतुर माने बुद्धिमान है और बहुत चालाक है। चालाक माने जो तुम्हारी चालाकियों को पकड़ पाए वही तुमको सियाना बनाएगा मार मार के। जो तुम्हारी बातों में आ जाए तुम तो उसको बेवकूफ बना दोगे। सही? पेट में दर्द है, गुरुजी कहते अच्छा चलो जरा उनको बुलाओ तो। अच्छा आ गए, गुरु हैं ये चतुर। गुरु कहते चलो शंख प्रक्षालन करो, आठ बार वाला पूर्ण शंख प्रक्षालन करो, आंतों में मल फंसा होगा, वायु बनती होगी, वायु ऊपर चढ़ती होगी, इसलिए पेट में दर्द हो रहा है, चलो शंख प्रक्षालन करो, कुंजल करो। और आज एक कार्य करो, आज निर्जला उपवास रखो, पेट अपने आप सेल्फ क्लेंजिंग टेक्निक हो जाएगी, शरीर तरह स्वस्थ हो जाएगा। आज तो बोल लिया झूठ, अगले दिन नहीं बोलेगा। ये सब ड्रामे हम देखते हैं ना, वही मैंने कहा ना, पहले पहले हम मान लेते थे जो बोलते हैं सच्ची कह रहे होंगे। अब कहते तबीयत ठीक नहीं है, ऐसा मुंह बना, ऐसा ड्रामेबाज होते ना। कहाँ थे सुबह साढ़े पाँच बजे आरती में नहीं आए, कहाँ थे? थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी। अच्छा, शरीर की कि दिमाग की, किसकी तबीयत खराब थी?
जी दिमाग की तबीयत खराब थी तो ठीक करो फिर उसको। चतुर, गुरु को चतुर होना चाहिए, गुरु भोला भाला नहीं चलेगा। कई चेले ऐसे हैं, वो कहते हैं पहले हमारे गुरुजी बड़े भोले भाले थे <laughs> है, है, लेकिन अब थोड़ा मुश्किल हो गया है। सालों सालों उनके उन वचनों को हम मान लेते थे, क्योंकि सच यह है जैसे हम हैं हम दूसरों को वैसा ही देखते हैं। हम तो स्वप्न में भी नहीं सोच सकते, स्वप्न में भी नहीं सोच सकते कि गुरु के दर्श बगैर रह सके। मैं अपनी बात फिर कहती हूँ, एक बार पता ये चला कि गुरुजी बाहर गए थे, आ गए, आए तो हम मिलने गए, गए मिलने तो वो हमारी ओर देखे नहीं। बहुत लोग हैं, पर ये नहीं दिखा कि मेरी ओर देखा नहीं, ये लगा कि जरूर हमसे कुछ गलती हो गई है जिस कारण उनकी कृपा दृष्टि हम पे नहीं आ रही। अब वहीं बैठे बैठे चुपचाप आंसू बहते रहे, आंसू बहते रहे, रोते रहे वहीं बैठे। तो माँ थी साथ में, माँ पूछे हुआ क्या है, क्या हुआ है? कुछ नहीं, और रोना बंद ही नहीं हो रहा। घर आए वापिस, ना खाया जाए ना पिया जाए, चैन ही नहीं आ रहा है, ऐसा छाती फट रही है दर्द से, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया। शाम को जब पुनः गए तो इतनी हिम्मत भी नहीं हो रही कि हम पूछें कि हमसे क्या, तो खुद ही दिमाग लड़ा रहे हैं कि हमने क्या किया होगा, हमने कुछ तो अवज्ञा करी है, अन्यथा इतना परम कृपालु सदगुरु और हमको कृपा दृष्टि न दे, ऐसे कैसे हो सकता है। जाएं हम और सेवा न मिले कोई, बड़ी परेशानी हो जाती। कपड़े धोने की सेवा मिलती थी, वो नहीं मिली तो परेशान हो जाते थे। भोजन पकाने की सेवा मिल जाए बड़े खुश होते थे, आज गुरुजी के लिए भोजन हम बनाएंगे, आज गुरुजी के वस्त्र धोने हम, तो उनके वस्त्र मैं ले आती जब घर में, तो जी नहीं होता था कि उसको ऐसे ही धो दे, इतनी प्यारी उसमें से खुशबू आ रही होती थी। सच कहें तो हमने तो बहुत नज़दीक से देखा है, कोई परफ्यूम, कोई इत्र उनके आसपास, अगरबत्ती से तो धुएं से भी उनको परेशानी होती थी, तो कोई अगरबत्ती, कोई धूप उनके आसपास कभी नहीं जलाई जाती थी। तो भी उनके वस्त्रों में इतनी खुशबू होती थी कि बस ये ऐसे रख के ना मुंह पर बैठे रहते थे, बैठे रहते थे, ध्यान करते समय सिर पर रख के ऐसे बैठे रहते थे, मेरे सदगुरु के यह वस्त्र हैं। और इतना उसमें से महक, कभी चंदन की आनी, कभी गुलाब की आनी, कहाँ से आ रही है ये खुशबू?
तो वस्त्र धो के लेके जाना और माने एक से छोटे से छोटा कार्य कोई भी हो, लेकिन जिसके साथ गुरु जुड़ गया वह कार्य भी इतना श्रेष्ठ, इतना प्रसन्नता देने वाला। एक बार चले गए वो लंबे समय, तो हमारी तो भूख प्यास ही खत्म हो गई, अब ना खाया जाए ना पिया जाए, और वजन भी बड़ा कम हो गया। घर वाले सब चिल्लाए, पिताजी बहुत डांटे बड़ी जोर जोर से कि ऐसे थोड़ी होता है, बीमार हो जाएगी। और मेरे बस एक ही कि जब तक दर्शन नहीं होगा मैं नहीं खाऊंगी, आएंगे खा लूंगी, जब भूख ही नहीं मैं क्या करूं, भूख लगेगी खाएंगे, जब भूख ही नहीं तो क्या करूं मैं, मेरे से नहीं खाया जाता है। तो वो रख देते, कुछ ये खा ले वो खा ले जबरदस्ती, तो जहाँ इधर उधर नजर गिरा देती थी कि मैं मुझे नहीं खाना। फिर एक बार हमारे पिताजी ने चिढ़ के कहा कि महाराज आप तो इसको अपने साथ ही रखिए, ये घर में रहने लायक नहीं रह गई है, ये तो रोती रहती है दिन रात आपको याद कर कर के, तो हम क्या करें, ना पढ़ती है ना घर के किसी कार्य में इसका मन लगता है, तो अच्छा है आप इसको अपनी शरण में ही ले लीजिए। अब उस समय हम क्या दसवीं में पढ़ते हैं, छोटी बच्ची समझ के कि इन्फेचुएशन है, थोड़े टाइम बाद बुखार उतर जाएगा दिमाग से, तो घर वाले तो ऐसा ही सोचते हैं। लेकिन सदगुरु के करीब जाने का, उसका दर्श करने का, उसके उस स्थान में, उस महक में, उस खुशबू में बैठने का जो सौभाग्य है, जो आनंद है, वो सिर्फ एक प्रेमी शिष्य जानता है। और ऐसा प्रेमी शिष्य कभी स्वप्न में भी सोच ही नहीं सकता है कि वे गुरु के सामने मिथ्या वचन बोले, कि गुरु के सामने झूठ बोले। एक बार हमने एक सत्संग में ऐसी कोई महात्मा आए हुए थे, उनका सत्संग सुना, तो उसमें वो कह रहे थे कि सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जो लोग उठते हैं बहुत अच्छा है, लेकिन अच्छा तो वो है जो तीन बजे उठे। और मेरे बात दिमाग में घुस गई, घड़ी मेरे पास थी नहीं, घर में एक अलार्म क्लॉक था, मैंने वो अलार्म क्लॉक लिया, सुबह तीन बजे का अलार्म भर के अपने सिरहाने रख दिया। गर्मी के दिन थे, छत में ऊपर चारपाई पे सोते थे। अब बज तो नहीं गया कहीं अलार्म, यही देख रहे बार बार उठ उठ के यही देख, तीन तो नहीं बजे, तीन तो नहीं बजे, तीन तो नहीं बजे। और तीन अलार्म बाद में बजता था, हम पहले से उठे हुए होते थे। अब वो उठना, वो रात्रि में तारों की छाया, वो तारों की उस छाया में बैठ करके अभ्यास करना, अब ये अनुभव ऐसे प्यारे हैं। ऐसा नहीं कि गुरु ने, वो महात्मा ने मुझे चुन के कहा कि सुन तुझे उठना है सुबह इतने बजे, उन तो नहीं, जनरल एक बात हो रही।
पर सुनते ही लगा नहीं ऐसा करना है। अब उसके बाद स्कूल भी जाती हूँ, घर का भी काम करते हैं, अपना होमवर्क भी करते हैं, पर कभी नींद नहीं आई दिन में कि सो रही हूँ मैं क्लास में जाके सो जाऊँ, नींद भी नहीं लग रही है। क्योंकि जिसके हृदय में यह प्रेम अग्नि लगे, जिसके हृदय में ऐसी श्रद्धा की अग्नि जग जाती है, उन आंखों में नींद कहाँ। भाई वीर सिंह बहुत अच्छे पंजाबी के आ, कवि हुए हैं। उन्होंने एक जगह लिखा, आ, न्यो वाले नैना की नींदर, न्यो वाले नैना की नींदर, वो तो दिने रात पे बहंदे। जिन आंखों में प्रेम लग जाए उन आंखों में नींद नहीं आ सकती। और जिन आंखों में नींद भरी रहती है, आलस्य भरा रहता है, वो लोग ये ना कहें कि उन्हें प्रेम है। अब हम तो जैसा अपने महात्माओं के साथ, महापुरुषों के साथ, गुरु के साथ जैसा व्यवहार करते, तो मुझे तो यही लगता था कि सब ऐसे ही है, सब ऐसे ही करते होंगे। पर ये तो समय के साथ मालूम हुआ कि लोग ऐसे हैं नहीं, जैसा कहते हैं वैसे वो होते नहीं हैं। और अगर उनको वास्तव में कुछ करना है अपने जीवन का, तो उनके साथ साम दाम दंड भेद, गुरु को ये छह उपचार करने ही पड़ते हैं, कहीं कठोर कहीं नर्म। ये चतुरता गुरु में होनी ही चाहिए। गुरु विवेकी हो, अध्यात्म का ज्ञाता भी हो। अब कई होते हैं जैसे गद्दी चलती है ना कि गुरुजी भी आए हैं, जो आगे उनका बच्चा अब वो बैठेगा, फिर आगे उनका बच्चा वो बैठेगा, फिर आगे उनका बच्चा वो बैठेगा। भाई ये ये कोई ये गधों की नस्ल थोड़ी कि गधे के घर में गधा पैदा होगा, ऐसे संत के घर में संत ही पैदा हो जाएगा, ऐसे थोड़ी होता है। संत के घर में दुष्ट पैदा होते और दुष्टों के घर संत पैदा हो जाते। हिरण्यकश्यप के घर प्रहलाद पैदा हो गए, नहीं हुए क्या? और इससे उल्टा भी हो जाता है कभी, है तो संत पर घर में ऐसा यमदूत पैदा होता है। चौथे गुरु रामदास के जो बड़े बेटे थे पृथ्वीचंद, बड़े क्रूर आत्मा थे वो, इतने क्रूर कि अपने ही छोटे भाई को गिरफ्तार करवा दिया था। तो संत के घर में दुष्ट और दुष्ट के घर में संत भी पैदा हो सकता है। इसलिए मेरी दृष्टि में गुरु के वंश की गद्दी नहीं चल सकती।
डॉक्टर का बेटा जरूरी है कि डॉक्टर ही होगा? वकील का बेटा क्या जरूरी है वकील ही होगा? सुनियारे का बेटा जरूरी है कि सुनियारा ही होगा? जब ये बात सत्य है तो फिर क्या ये बात सत्य नहीं कि गुरु का बेटा गुरु ही हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है? गुरु कौन है? जिसको अध्यात्म का ज्ञान है, और ज्ञान शाब्दिक नहीं, जिसका अनुभव का ज्ञान है। ऐसे अध्यात्म ज्ञाता, ऐसे अध्यात्म के अनुभवी को हम सदगुरु कहते हैं। पवित्र हो, ये भी बड़ी बात है। अब थोड़ी सी पोल पट्टी खोलती हूँ मैं साधुओं की। एक सम्मेलन में हम आमंत्रित थे। बड़ा सा मंच होता है, बहुत से महात्मा बैठे होते, साधु हैं, ब्रह्मचारी हैं, बड़े सारे, मतलब जैसे गुरुजी कोई बड़े आ गए महामंडलेश्वर, तो उनके साथ दस पंद्रह उनके चेले चपाटड़े होंगे, वो भी सब मंच में है, तो सीनियर मंच में है, जूनियर नीचे, तो बड़ा चलता है प्रोग्राम ऐसा। अब मंच पर बैठे हुए जिनसे परिचय आपका होगा, तो मंच के बाद चूंकि अक्सर एक ही जगह में सब लोग रुके रहते हैं, तो आपस में मिलना जुलना होगा, बातचीत भी होगी। अब जब ये बातचीत होती है तो इसका एक नमूना आपको देती हूँ। तीन साधु आपस में बात कर रहे थे। एक ने कहा, आज तो मेरा विषय था लोभ नहीं करना चाहिए। खुद वो लोभी है। कह रहे आज तो मैंने ऐसे ऐसे वचन बोले कि सुन के लोग पिघल गए और उनको ये समझ लग गई कि धन तो नागनी है और इस नागनी का तो त्याग कर देना चाहिए। बड़ा आज अच्छा चढ़ावा चढ़ा मेरे को। है लोभी वो, पर अपनी कथा वार्ता का उपयोग वो कैसे कर रहा है? धन इकट्ठा करने के लिए। दूसरा, जिसको कहते हैं ना happy eyes, wavery happy eyes, माने स्त्रियों को देख के खुश होता है। तो उसके उस दिन प्रवचन का विषय था ब्रह्मचर्य धारण करके रखना चाहिए। और जितनी स्त्रियां हैं वो सुन रही हैं, क्योंकि ये महात्मा तो हम्म, कैसी बात करता है, तो वो अपने आप को बड़ा सेफ महसूस करती है और निसंकोच होकर के महाराज को प्रणाम भी करती हैं। तो ये सब माताएं आ करके जब प्रणाम करती हैं, तब ऐसे तो कभी कोई पास ना बैठाती, अब औरतें यहाँ आके प्रणाम कर रही, कहते आज बड़ा आनंद है, बहुत औरतें आई थी मेरे प्रवचन में।
तीसरा चुपचाप बैठा था। तीसरा साधु कुछ बोला नहीं। उन्होंने कहा, भाई हमने तो अपनी अपनी बात बता दी, तू भी तो कुछ बता। कह रहे बस कुछ खास नहीं, मुझे इधर की उधर करने की आदत है, अब कल के प्रवचन में तुम्हारी करतूतें मैं सबको सुनाऊंगा। मेरी मुश्किल ये है, मैं अपने अंदर कुछ बचा के नहीं रख सकता। निंदा करता, निंदा करना उसकी कमजोरी। गुरु वो है जो पवित्र है। गुरु तो बड़ी दूर की बात है, साधु वो है जो पवित्र है। ऐसे ही साधक वो है जो पवित्र है। अगर तुम लोग आपस में भी बैठ करके एक दूसरे की बुराई करो और एक दूसरे की कमियां ढूंढते रहो, इसमें ये कमी है, इसमें ये कमी है, इसमें ये कमी है, इसमें ये कमी है, आपका मन भी पवित्र नहीं है। याद रहे, फूल की डाली पर कांटे भी हैं, फूल भी है। अब आपके ऊपर है, आप फूल देखोगे कि आप कांटे गिनोगे। अगर आप कांटे गिनते हैं तो ये आपकी कमी हुई कि फूल की कमी हुई? बोलो। गुलाब देखा, आप गए कि मैं तोड़ लूं इसको, आपने कांटे नहीं देखे और तोड़ने लगे, कांटा चुभ गया हाथ में, तो चिल्लाओगे ये तो बड़ा बुरा है फूल, इसमें कांटे हैं, इसने मेरा खून निकाल दिया। गलती तुम्हारी है। फूल चाहिए था तो कांटे से खुद को बचाकर फूल पर पूरी दृष्टि रखकर फिर उसको निकाल लेते, तो हाथ में कांटा नहीं लगता। ऐसे ही हर मनुष्य के अंदर कुछ कांटे भी हैं और वो फूल भी होंगे। अब आपके ऊपर है कि आपने उस मनुष्य के उन कांटों की चुभन को खाना है या उसके उन गुणों के फूलों की महक को लेना है, आपके ऊपर है। आप क्या चुनते हो? क्या क्या कमी है इस बंदे में, आप ये ढूंढते हो। क्या क्या दुर्गुण है इस बंदे में, आप ये ढूंढते हो। देखना यह चाहिए साधक कौन है जो दूसरों में उनके गुणों को देखता है और उनके अवगुणों को देखकर वो ये कहता है कि किस में नहीं होते, मेरे में भी बहुत है। साधक ये नहीं कहेगा कि तेरे में तो बहुत अवगुण है और ऑटोमेटिकली मैं तो अच्छा ही हो गया क्योंकि तेरे में ज़्यादा है और तेरे मैंने गिनवा दिए, अपने तो मैं बोलूँगा भी नहीं। यही तुम पॉलिसी हमेशा इस्तेमाल करते हो। ध्यान से देखना अपने आप को। आपको कोई दस बार जी कहे, आप, आपको वो भूल जाएगी जब उसने आपको एक बार ना कर दी तो।
आपकी कोई दस बार तारीफ करे, आपको वो भूल जाएगी अगर उसने आपकी एक बार बुराई कर दी तो। अब हमारे ऊपर है कि हम क्या देखना चाहते हैं। हर मनुष्य में कुछ गुण हैं, याद रहे, हर मनुष्य में, हर मनुष्य में कुछ गुण हैं। आप कहो कि नहीं नहीं, हम तो ऐसे लोगों को जानते हैं जो इतने बुरे हैं, इतने बुरे हैं, इतने बुरे हैं। ना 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 ना, ध्यान से देख पारखी आंख से, उसके अंदर भी कुछ ना कुछ दिख जाएगा। तुलसीदास जी ने क्या प्यारी बात कही, कामी प्यारी नारजीमी, जैसे कामी पुरुष को स्त्री से प्यार है, लोभी प्रिय जिम दाम, जैसे लोभी आदमी दिन रात धन के बारे में सोचता है, ऐसे ही मैं हे राम तुझको याद रखूं। अब उन्होंने कामियों से, लोभियों से उनके निश्चय को, उनके समर्पण को, उनका एक निष्ठ होकर एक विषय के बारे में सोचने को उन्होंने उठा लिया, चुन लिया है, और उन गुणों को लेकर वह अपनी साधना को और ज्यादा गहराई देने की सोच रहे। कितना निश्चय, ऐसा निश्चय मेरे में आ जाए तो पवित्र मन वाला बने। पवित्र मन वाला साधक होता है और यही एक दिन संत होगा और यही फिर एक दिन गुरु भी हो जाएगा। निर्मल मानस वाला हो, जिसका मन निर्मल है, जिसके मन में मैल नहीं है, जिसका मन सदैव दूसरों के प्रति कृपा की भावना को रखता है। बुरे से बुरे इंसान को मिलके भी उसको घृणा नहीं आती। जीसस के विषय में एक बात कहती हूँ। एक बार जीसस को लोगों ने शराब खाने में बैठे हुए पाया, शराबियों के साथ बैठे हुए। न केवल वो बैठे हैं बल्कि हंस रहे, न हंस रहे हैं बल्कि उनसे बात भी कर रहे हैं। तो कुछ एक लोगों को बड़ा बुरा लगा कि ये कैसा आदमी है, अपने आप को संत कहता है, ईश्वर का पुत्र कहता है और शराबियों के साथ बैठा है शराब खाने में। ईसा जब बाहर आए तो उन यहूदी पादरियों पुजारियों ने प्रश्न किया कि तुम शराब खाने में कैसे जा सकते हो? जीसस ने हंस के कहा, जहां बीमार होंगे डॉक्टर वहीं तो जाएगा। ये अंदर जो लोग बैठे हैं ये भी मन से बीमार हैं, इसलिए मुझे उन तक जाना पड़ा। कह रहे पर तुम तो हंस हंस के उनसे बातें कर रहे थे। कह रहा अगर मैं उनसे हंस हंस के बात नहीं करूंगा तो वो मेरी बात सुनेंगे क्या?
तो पहले मैं उनसे मैत्री करता हूँ, उनका दोस्त बनता हूँ, उनको अपना बनाता हूँ, और फिर धीरे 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 धीरे, ऐसा नहीं कि मैं तुम्हारा सुधार करने आया हूँ और मैं तुम्हें सुधार दूंगा, सुधारवादी नहीं है जीसस, बस वो बैठते उनके पास और धीरे धीरे कुछ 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 छोटी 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 कहानी कहते और कहते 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 इस प्रकार के सामने वाले का मन पसीज जाता और वो जीसस के सत्संग का प्रेमी बन जाता। एक कहानी कहती हूँ जो जीसस कहा करते थे। एक पिता के दो पुत्र थे। बड़ा बेटा बड़ा आज्ञाकारी, बड़ा मेहनती, बड़ा काम करने वाला। इनके बड़े खेत हैं, भेड़ें हैं, बकरियां हैं, सबकी पालना करता, देखभाल करता, पिता के हर कार्य को बिना कहे कर देता, आज्ञा भी पूरी मानता है, काम भी करता है, मेहनती भी है। पर जो छोटा लड़का वो बिल्कुल बिगड़ा हुआ, आवारा, जुआरी, वेश्यागामी, पैसा उजाड़ना जानता है। और एक रात घर में जितना धन पड़ा था वो सारा धन समेट करके वो भाग गया। फिर वर्षों उसका कुछ पता नहीं चला। फिर खबर आई कि उसने तो सब पैसा भी गंवा दिया और बुरी संगत में पड़ के उसने अपना स्वास्थ्य भी खराब किया है और अब भिखारी हो गया है। फिर पता चला एक दिन कि वो घर वापिस आ रहा है। तो पिता ने अपने बड़े पुत्र को बुलाया और कहा कि देख, आज मेरा छोटा बेटा घर वापिस आ रहा है, तो उसके स्वागत सत्कार में कोई कमी ना हो, खूब सजाओ घर को और गांव भर को न्योता दो, हमारे यहाँ सबका भोजन होगा और नाचने वालों को भी बुलाओ और गाने वालों को भी बुलाओ, उनका बड़ा सत्कार हम करेंगे, धन भी देंगे। आज मेरे पुत्र के घर वापसी का दिन है। बेटे को बड़ा गुस्सा आया, मैं इतने सालों इसकी सेवा करी, आज्ञा मानी, मेरे लिए तो कभी इसने ऐसा भोजन का आ, इंतजाम नहीं किया और उस बिगड़े हुए आवारा जुआरी शराबी के लिए मुझे काम करने को कह रहे हैं और उसके लिए इतना बंदोबस्त। तो पिता से उसने कहा कि ये तो गलत है। पिता ने अपने बड़े बेटे के कंधे पे हाथ रखा और कहा, तू तो मेरा प्रिय है ही, तू तो सदैव मेरे साथ है, तेरे विषय में तो मुझे कोई संदेह ही नहीं है और तू बड़ा योग्य है और मेरा उत्तराधिकारी तू ही होगा। परंतु जो बच्चा बिगड़ गया, आज वो घर वापिस आ रहा है, अगर हम आज उसका स्वागत सत्कार नहीं करेंगे तो वो घर में कभी टिक नहीं पाएगा। उसकी इतनी गलतियों, इतने अपराधों के बावजूद जब हम उसको क्षमा देंगे, जब उसको हम गले लगाएंगे, तो ये उसके लिए सबसे बड़ा दंड भी होगा और वो सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि ऐसे अच्छे पिता और ऐसे प्यारे और समझदार भाई की अवज्ञा करके, धन चुरा करके मैंने ठीक नहीं किया।
अब शराबियों को कहानी अच्छी लगेगी ही, क्योंकि वह सब कुछ ऐसे ऐसे काम ही तो कर रहे हैं ना। पत्नी से छुपा के धन ले आए, शराब पीने को बच्चों के हिस्से का चुरा के ले आए, या बेईमानी करके चुरा के ले आए। तो जीसस कह क्या रहे हैं कि तुमने जितने भी अपराध किए हों, कोई फर्क नहीं। जिस दिन तुम पिता परमात्मा के घर आने लगोगे, तुम्हारा स्वागत होगा, तुम्हारा सत्कार होगा, तुम्हें अंगीकार किया जाएगा, तुम्हें स्वीकार किया जाएगा, तुम्हें दंड नहीं दिया जाएगा, तुम्हारे लिए द्वार बंद नहीं किए जाएंगे। इसलिए निश्चिंत होकर के अपने पिता परमात्मा के साथ अपने संबंध को बनाओ। सीधे अगर कह दो तुम किसी अपराधी को कि तू ये कर, करेगा क्या वो? नहीं करेगा, सुनेगा भी नहीं। लेकिन जीसस उनके साथ मित्र बन के बैठ जाते और बात करते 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 ऐसे छोटी छोटी कहानियां बोलते और कहानियां सुनते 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 ऐसा प्रभाव मन में रह जाता कि सुनने वाले अपने आप ही पूछते कि अच्छा फिर हम प्रार्थना कैसे करें, फिर प्रार्थना की कैसे जाती है, और फिर ईसा वो सब सिखा देते। तो जुआ घरों में, शराब खानों में, वेश्याओं के स्थान पर जाकर के भी ईसा ने शिष्य तैयार कर दिए। लोगों के भीतर प्रेमा भक्ति की भावनाओं को जागृत कर दिया। मेरी दृष्टि में जो कार्य ईसा ने किया वो बहुत बड़े बड़े गुरु भी नहीं कर पाए। शराब खाने में कौन गया? हाँ? जुआरियों के यहां कौन गया? जुआरियों के साथ बैठ करके फिर उनसे मैत्री करना, और फिर इस तरह मैत्री करना कि ये नहीं अगर खुद कच्चा होगा तो उनके साथ बैठ के वो भी ताश की दो पत्ती खेल रहा होगा। पर इतने मजबूत हैं वो कि पापियों के मध्य जाकर के भी वह उन पाप के मार्ग पे चलने वालों को पाप का मार्ग छोड़कर सत्य के मार्ग पर, धर्म के मार्ग पर चलने को प्रेरित कर देते। गुरुवो निर्मलः शान्तः साधवो मितभाषिणः काम क्रोध विनिर्मुक्तः सदाचार जितेन्द्रियः।